सभी दोस्तों को नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Safalta express online classes में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग नए चैप्टर decimal fraction को देखेंगे। इससे पहले मैंने Fraction को पढ़ाया हूं, अगर आप नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप देख सकते हैं। एक एक क्वेश्चन मैं बताया हूं। तो जो लोग नए जुड़े हैं, अगर आप चाहते हैं एक अच्छे ढंग से पढ़ना, एक एक क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं, फिलहाल मैं अभी सग़ीर अहमद बता रहा हूँ, अगर आप अच्छे ढंग से पढ़ना है तो चैनल Subscribe कर सकते हैं, और अगर आप वीडियो पसंद है तो Like कर सकते हैं और कमेंट करके बता सकते हैं कि कैसा लग रहा है, और कुछ अगर बताना हो, फीडबैक देना हो तो जरूर बताएंगे। तो चलिए decimal fraction किसे कहते हैं उस चीज़ों को सबसे पहले समझ लेते हैं। बस इंट्रोडक्शन क्लास है आज, बेसिक क्लास है, और आज सारे जो भी डाउट है आपका डेसिमल से रिलेटेड सारे मैं क्लियर करूंगा, एक भी तरह से आपको परेशानी नहीं होने दूंगा, क्योंकि ये क्वेश्चन जो होता है इससे आ जाता है एग्जाम में और हमसे नहीं बनते हैं, और अगर नहीं बन रहे तो इसका मतलब हमारे अंदर में कुछ कमियां हैं, उसी कमियों को मैं दूर करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं decimal fraction का। सबसे पहले क्या कहना चाहेंगे इसमें decimal fraction में कि अगर एक संख्या लिख दें जीरो दशमलव तीन लिख दें तो ये क्या है, तो ये एक संख्या है, और क्या है, कैसी संख्या है, तो दशमलव युक्त संख्या है, ठीक है। तो यानी कि दशमलव युक्त संख्या को अगर हम अगर Fraction में बदलेंगे तो इसको क्या करते हैं, इस दशमलव को हटाते हैं और क्या लिखते हैं, तीन बटे दस लिखते हैं। तो इसका डिफिनेशन ये होगा कि दशमलव युक्त संख्याओं को यदि हम यदि हम दस के घात में, यानी कि हर हमारा दस की घात में होता है तो वही हमारा दशमलव भिन्न होता है, ठीक है। ये हमारा अंश होता है, न्यूमरेटर होता है, और ये डिनोमिनेटर होता है, यानी कि हर होता है। और अंश और हर में हम क्या बताना चाह रहे हैं आपको कि हर जो है हमेशा, हर हमेशा दस की घात में रहेगा, ये आपको समझना है। दशमलव भिन्न का डिफिनेशन यही होता है, ठीक है। लेकिन एक बात और बताता हूँ, ये दस की घात क्या होता है। अगर हम घात की बात पर करें, अगर मैंने दस पे पावर वन दिए तो इसका मान तो दस होगा, लेकिन अगर दस पे पावर दो दिए तो इसका मान एक सौ होता है, ठीक है। ये घात होता है, घात को इंग्लिश में पावर कहा जाता है, ठीक है। और अगर हम दस पे पावर तीन की बात करें तो ये हमारा एक हज़ार होगा, दस पे पावर चार की बात करें तो ये हमारा दस हज़ार होगा, ठीक है। तो ये इस तरह से हम समझ सकते हैं। इसका मतलब जितना जीरो पे पावर रहता है उतना जीरो लिख देते हैं, ठीक है। अगर दो है तो दो को जीरो, तीन है तो तीन को जीरो, तो ये यानी कि ये हमारा, अगर मान लीजिए एक और उदाहरण ले, जीरो दशमलव तीन दो पाँच ले लें, और अगर इसको दशमलव भिन्न में बदलें, अभी बस एग्जाम्पल में बताऊंगा ये सब चीज़ों को, तो आप क्या लिखोगे इसको, तीन सौ पच्चीस बटा एक जीरो जीरो जीरो, तीन अंक है ना दशमलव के बाद, तीन अंक लिख देना है, ये रूल होता है। एक बात और बताता हूँ, देखो क्या बता रहा हूँ, बहुत ही अच्छा चीज होता है ये कॉन्सेप्ट, यहाँ से क्लियर होगा आपको इस तरह के क्वेश्चन का। क्या कहना चाहते हैं कि अगर इसको हम पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, इस चीज को समझो। अगर कहीं लिखा है जीरो दशमलव दो चार छः लिखा है, ठीक है, तो पढ़ने में हम जब लिख रहे थे तो कैसे बोल रहे थे, जीरो दशमलव दो चार छः ये बोल रहे थे, ऐसा नहीं बोले कि जीरो दशमलव दो सौ छियालीस, ठीक है। तो ये हमारा पढ़ने का तरीका होगा, दशमलव के बाद दो चार छः, एक एक अंकों में पढ़ना। अगर मान लिया जाए, अगर इसको ऐसा लिख दें दो सौ पैंतालीस दशमलव लिख दिए हैं पाँच और तीन, तो इसको पढ़ा भी वैसे जाएगा दो सौ पैंतालीस दशमलव पाँच तीन, ऐसा कभी मत बोलना दो सौ पैंतालीस दशमलव तिरपन। अब बहुत बच्चे ऐसे पढ़ते हैं, अगर कहीं पढ़ने बोल दे, ऐसे आप व्यवहारिक रूप में यूज कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर कहीं पढ़ने के लिए कहा जाए तो आप उसको पढ़ के अगर सुनाए, अगर वो आपका टेस्ट ले रहा हो तो इसको इस तरह पढ़ के बताना, जैसे कि मान लीजिए दो दशमलव, मान लीजिए ट्वेंटी फोर्टी टू लिख दिया, ठीक है, तो आप क्या पढ़ते उसको दो दशमलव बयालीस, बिल्कुल गलत, दो दशमलव चार दो ये पढ़ना, ठीक है। तो पढ़ने का तो ये तरीका हो गया। अगर देखो ये वाला बात की बात करें अगर हम, तो ये हमारा पूर्णांक संख्या है, ठीक, ये हमारा क्या है पूर्णांक संख्या। और ये वाला जो 42 है ना, ये हमारा अंश मान है, ये क्या मान है, अंश मान है। और यही हमको अगर इसको इस तरह से बनाए दो पूर्णांक बयालीस बटा सौ, तो कहीं गलत नहीं है, क्योंकि ध्यान से देखो दो का दो पूर्णांक संख्या में लिखे, बयालीस को अंश मान में लिखे, अंश मान है ऊपर मान है, और नीचे हंड्रेड हर मान में है, और दस की घात में है ये, ठीक है, दस पे पावर दो एक सौ होता है, ठीक है। तो ये हमारा अंश मान हो गया ये वाला, और ये वाला दस पे यानी कि दस पे पावर दो, यानी कि घात अगर दस पे पावर में चला जाए, यानी कि हमारा हर, ठीक है, तो वो हमारा दशमलव भिन्न होता है। तो ज़्यादा इस सब में माइंड नहीं लगाओ, सीधा समझो छोटी छोटी बातों को और आगे बढ़ते हैं। चलिए अब यहाँ पे एक बात बताता हूँ दशमलव भिन्न से रिलेटेड छोटी सी बात है, उसको क्या करते हैं कि समझ लेते हैं। अगर कभी लिखा रहे जीरो दशमलव दो चार जीरो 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 लगा दे, ठीक है, और इसको बोले Fraction में बदलो, ये संख्या को Fraction में बदलो, तो आप क्या करना, ये जीरो को छोड़ देना, ठीक है, इधर वाले जीरो का कोई मतलब नहीं होता है, दशमलव के बाद दो अंकों तक ही लेना है आपको, हमेशा याद रखना दशमलव के बाद दो अंकों को लेना है, यानी कि इसको लिखेंगे चौबीस बटा एक सौ, ठीक, यानी कि क्या किए, ये दशमलव हटाए और उसके बदले एक लिखना, और दो अंक है ना तो दो जीरो लिख देना, हो गया। तो ये होता है रूल इसका। अब कहीं पे अगर आपको बोल दे तीन दशमलव दो चार जीरो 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 दे दे और बोले इसको भिन्न में बदलो, तो आप क्या करना है, इसको तीन लिखना, दशमलव दे देना और दो चार लिखना और इसी का दशमलव निकाल लेना, यानी कि दो अंकों तक ही निकालना। तो क्या करेंगे, इसको एक लिखेंगे डबल सौ, यानी कि तीन सौ चौबीस बटा एक सौ, इसको कटा के आंसर ला सकते हो। लेकिन एक बात और, अगर मान लिया जाए आपको दे दे जीरो दशमलव थ्री जीरो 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 दे दे, ठीक है, तो इसका अगर Fraction निकालोगे तो क्या निकलेगा समझना, जीरो दशमलव तीन का ये हटेगा तो दस निकलेगा, क्योंकि अगर आप मान लिया जाए पूरे यानी कि दो अंकों तक भी लेते हो तो क्या लिखोगे तीस बटा एक सौ, ठीक, दशमलव हटेगा तो दो जीरो, ये जीरो कटेगा तो तीन बटा दस ही होगा। तो ये सब चीज़ें थिंक पावर से आपका आ जाएगा, समझदारी से काम करना है। अब यहाँ पे पढ़ने का तरीका सीख लिए, लिखने का तरीका सीख लिए, ठीक है। अब हम लोग सीखते हैं, एक एग्जाम्पल को लेते हैं और उसको दिखाते हैं कि कैसे बनाएंगे। हर एक एग्जाम्पल को, ये सग़ीर अहमद बुक का है, ठीक है, अगर आप देखना चाहते हैं तो उस पर देख सकते हैं, बुक है तो आपके पास।
देखिए एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, इस एग्जाम्पल को आप कैसे बनाएंगे, इसमें मैं ये सिखाऊंगा कि इसको जोड़ा कैसे जाएगा, ठीक है। लिखने पढ़ने बोलने सब सीखना है आज, और इसको जोड़ेंगे कैसे, जिसका बेस बिल्कुल कमज़ोर है उसके लिए बहुत ही अच्छा चीज़ हो रहा है ये। आप लोग पूरा देख लेना, बहुत ही ज़रूरी होता है समझने के लिए, क्योंकि आगे जो क्वेश्चन बताऊंगा वो आपको उसमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी। और पहला क्वेश्चन ही एडिशन से स्टार्ट होगा आपका, तो इसलिए इसको समझिए। यहाँ पे देखो क्या लिखा है, बत्तीस दशमलव लिखा है, जीरो जीरो पाँच लिखा है, ठीक है, और फिर प्लस दिया है। जब हम प्लस करेंगे इसको तो ये दशमलव के सीधे में सभी दशमलव को रखेंगे, ठीक है, और जोड़ेंगे, यानी कि जीरो दशमलव यहाँ पे रखेंगे इसी के सीधे में, चाहे मेरे संख्या यानी कि अंक चाहे किधर इधर कितनों हो जाए इधर उधर, उससे हमको नहीं डरना है। और लिखना है जीरो जीरो पाँच, ठीक है, ये भी वही चीज़ है। फिर बोला है जीरो दशमलव दो, जब जीरो दशमलव दो बोला है तो जीरो लिखेंगे यहाँ और दशमलव एक सीधे में लिखेंगे और दो यहाँ लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद लिखा है सात सौ छप्पन, यानी कि सात सौ छप्पन की बात करें तो वो तो दशमलव में नहीं लिखा हुआ, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सात पाँच छः, यानी कि इधर लिखेंगे, और दशमलव अगर लगाना हो तो लगा सकते हो, यहाँ जीरो जीरो दे सकते हो तीनों। और ये सब में अगर जीरो भर देंगे तो कोई चेंजिंग नहीं होगा मान में, ठीक है, आप ये हमेशा याद रखना, क्योंकि दशमलव यानी कि जैसे जीरो दशमलव पाँच लिखा है तो जीरो दशमलव पाँच लिखा है तो भी आप दो अंकों तक समझना, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव जीरो समझ सकते हो, पचास पैसा समझ सकते हो। और अगर मान लिया जाए और भी जीरो लगा दिया तो यहीं तक समझना, ठीक है, तो वही चीज़ होता है, तो मान में परिवर्तन नहीं होता। अब इसको जोड़ो, पाँच पाँच दस की जीरो हासिल एक, जीरो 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 तो जीरो और हासिल एक था तो एक, और दो की दो दशमलव हो जाएगा, छः और दो आठ हो जाएगा, पाँच तीन आठ हो जाएगा और सात हो जाएगा, सात सौ अट्ठासी दशमलव दो एक जीरो, यानी कि आप बोल सकते हो सात सौ अट्ठासी दशमलव दो एक, ये पढ़ा जाएगा इसको, ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। ये एग्जाम्पल था। चलिए दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, बहुत ही छोटी छोटी बातों को बता रहा हूँ। देखिए अगर दशमलव की घटाव दे दे यानी कि माइनस करने दे दे तो भी आप इसको आसानी से कैसे करेंगे, वही रूल अपनाएंगे जो एडिशन में अपनाए थे। जिस तरह से दशमलव एक सीध में रखे थे उसी तरह सब्ट्रैक्शन में भी आपको एक सीध में रखना। क्या लिखा है, तीन सौ चौबीस दशमलव जीरो तीन पाँच सात, यही है। अब देखो यहाँ पे दशमलव लगाए हैं, ठीक है, और अगर हम दशमलव लगाए हैं तो इसको फिर आगे बत्तीस पॉइंट अगर दिया है तो यहाँ पे दशमलव के सीध में ही पॉइंट होगा, ठीक है। और लिखा है पचहत्तर छियानवे बहत्तर, यानी कि पचहत्तर लिखो, छियानवे लिखो, बहत्तर लिखो, यानी कि सात पाँच नौ छः सात दो, ठीक है, यही लिखा हुआ है। अब आगे इसको हमको माइनस करना है, कैसे माइनस करेंगे ध्यान से देखिए। यहाँ पे जब अंक ना हो ना तो यहाँ जीरो लगा देना, जीरो लगा, क्योंकि दशमलव के बाद आपको जीरो अगर कितना भी लगा दोगे तो उसकी वैल्यू में कोई चेंजिंग नहीं होती है। अब इसको माइनस कर लो, दस में दो जाएगा क्या बचेगा आठ, अब देखो दस, नौ में सात जगह क्या बचेगा दो, और यहाँ पे बचा छः, छः में छः जगह क्या बचेगा जीरो, ठीक है। और यहाँ बच गया, यहाँ पे चार बच गया, पैचा लिया ये चौदह हो गया, चौदह में नौ जाएगा कितना बच जाएगा, ध्यान से देख लो, समझो बात को। यहाँ पे क्या बचा है पाँच, और पाँच में हमको यानी कि पाँच यानी कि ये चार हो गया, क्योंकि सात में छः जाएगा, यानी कि देखो ध्यान से दस में दो जाएगा आठ, नौ में दो सात जाएगा दो, यहाँ पे क्या है छः में छः जीरो, तो यहाँ पे पाँच बचा है, और पाँच यानी कि पंद्रह में नौ जाएगा तो छः बच जाएगा, नौ छः पंद्रह हो जाएगा। और क्योंकि ये इसको पहचाने दिया था, ये इसको दिया था छः बचा था। अब देखो यहाँ पे क्या बच गया, यहाँ पे दो बच गया, बारह में पाँच जाएगा तो क्या बचेगा आपका, बारह में पाँच घटा लो, यानी कि दो है तो यहाँ पे अगर हम बारह में अगर हम पाँच घटा लें तो क्या बचेगा, सात बचेगा ना, ठीक है, तो सात लिख दो। इस तरह से आप घटा सकते हो। थोड़ा सा कहीं मिस्टेक हो रहा है, कहीं मिस्टेक नहीं है, बिल्कुल आसान है। देख लो दस में दो जगह आठ, नौ में सात जाएगा यानी कि दो, छः में छः गया जीरो, पंद्रह में नौ जाएगा छः, अब यहाँ पे बारह बचा, बारह में पाँच जाएगा सात, और यहाँ पे बच गया नौ, नौ में जाएगा सात दो, और दशमलव लगा दो, यहाँ पे बचा तीन में दो जाएगा एक बच जाएगा, और यहाँ पे दो यानी कि बारह में तीन जाएगा नौ, और यहाँ बच गया दो, दो सौ इक्यानवे दशमलव दो सात छः जीरो दो आठ हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो ये इस तरह के घटाव में आपको दशमलव सीध में रखना है, तो ये तो नॉर्मल चीज़ था घटाव। अब चलिए गुना देखते हैं, गुना वाला क्वेश्चन देखिए, अगर गुना वाला क्वेश्चन आ जाए तो गुना वाला भी क्वेश्चन आप बिल्कुल आसानी से, यानी कि मल्टीप्लिकेशन क्या लिखा है दो दशमलव पाँच चार ये लिखा हुआ है, और आपको गुना दिया हुआ है तीन दशमलव छः पाँच छः, तीन दशमलव पाँच छः पाँच है ना। अगर ये है छः दस तीन दशमलव छः पाँच छः, छः पाँच छः। अब देखो अगर ये क्वेश्चन है तो आपको दशमलव वाला गुना में क्या सोचना है कि दशमलव को बिल्कुल ही भूल जाना है, किसी तरह का भी प्रॉब्लम नहीं है गुना करने में। आप क्या करना, आप इसको दशमलव को बिल्कुल ही भूल जाना, ठीक। अगर आप नॉर्मल जानते हैं, अगर Trick जानते हैं, मेरा बेसिक क्लास अगर आप पहला चैप्टर हम Numerical Ability पढ़ाए थे जिसमें सब तरह गुना के बताए थे कि इस तरह के गुना को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं जल्दीबाजी में। तो देखो दो सौ दो दशमलव पाँच चार है, तीन दशमलव छः पाँच छः है। आप इसको क्या समझना, ये समझना कि ये दो सौ चौवन है, ये हमारा दो सौ चौवन है और गुना है छत्तीस सौ छप्पन, ठीक। ये इसको नॉर्मल गुना कर लेना। और देखो गुना करने का भी तरीका बताते हैं कि कैसे करना है। और गुना करने के बाद आप क्या करना है, इधर तीन और दो पांच अंकों के बाद दशमलव देना, यानी कि गुना में आपको यही याद रखना है कि जब भी दशमलव बैठाना होता है कि दोनों तरफ के जो गुना में जितने अंकों के बाद दशमलव होता है उसको गिनकर हमको बैठा देना होता है। और भाग में क्या होता है, हर में अंश को घटा के देखना होता है कितना बचा। अगर घटाने में अगर पॉजिटिव आएगा तो उतना अंक के बाद दशमलव देना, और निगेटिव आएगा तो वो चीज़ भी मैं अभी बताऊंगा। जस्ट भाग में जब आपको भाग का सवाल दूंगा, यहाँ पे समझो इसको कैसे गुना करोगे। आप क्या करना, दो सौ चौवन लिखा हुआ है ना, तो आप लिखना दो सौ पचास प्लस चार, ठीक। हम यहाँ पे ये भी सोच सकते थे दो सौ प्लस चौवन, लेकिन हमको चौवन का टेबल नहीं आता है, ठीक है, लेकिन हम पच्चीस का टेबल तो जान रहे हैं ना, इसलिए ऐसा लिखेंगे और गुना करेंगे तीन छः पाँच छः से। अब देखो ध्यान से, इसको आप इसके साथ गुना करोगे और इसको इसके साथ गुना करोगे। जब इसको इसके साथ गुना करेंगे तो जीरो तो पहले लिख लेंगे, ठीक, और पच्चीस छके कितना होता है, डेढ़ सौ का जीरो हासिल पंद्रह रहेगा। पच्चीस पंचे कितना होता है, एक सौ पच्चीस और पंद्रह कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस, चालीस की जीरो रखेंगे और चौदह मेरा हासिल रह जाएगा, ठीक है। पच्चीस छके डेढ़ सौ, डेढ़ सौ और चौदह कितना होगा, एक सौ चौंसठ, हम्म एक सौ चौंसठ, एक सौ चौंसठ का चार लिखेंगे, हासिल मेरा सोलह रह जाएगा। पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर और सोलह को जोड़ लो कितना हो जाएगा, छः पच्चीस ग्यारह की खसरी सात आठ नौ इक्यानवे, यानी कि nine one four triple zero हो गया। उसके बाद हमको चार से इसको गुना करना है, छः चौक चौबीस की चार हासिल दो, पाँच चौक बीस दो बाईस की दो हासिल दो, छः चौक चौबीस पच्चीस छब्बीस की छः हासिल दो, चार तिया बारह तेरह चौदह, इसको जोड़ना है, चार दो छः और पाँच चार चार आठ एक एक दो और नौ, यानी कि बिरानवे छियासी चौबीस मेरा जोड़ के आया। और इसके बाद अगर सॉरी गुना करके आया, और दशमलव तीन अंक यहाँ है और दो अंक यहाँ है, चार अंक के बाद दशमलव देना होगा, सॉरी तीन अंक यहाँ दो अंक पाँच अंक के बाद एक दो तीन चार पाँच, यानी कि दशमलव यहाँ हो जाएगा नौ दशमलव दो आठ छः दो चार मेरा आंसर हो जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन को आप इस तरह से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं इस एग्जाम्पल को। और दशमलव यानी कि गुना वाला दशमलव में क्या करना है, दशमलव अगर रहे जितना अंकों के बाद दोनों तरफ के अंकों को गिन के दशमलव पुट करना है, ठीक। अब चलो भाग को सीखते हैं, भाग वाला रूल क्या कहता है वो जान लेते हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही होता है, दशमलव भिन्न को दशमलव भिन्न से कैसे हम भाग देंगे। अगर ये आप सीख जाते हैं तो इससे क्वेश्चन आपका एक SSC, CGL और रेलवे भी पूछ देती है और आपसे नहीं बनता है। और Numerical Ability में भी दो क्वेश्चन हमने बताया था इस ढंग का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। कहता है नौ दशमलव तीन छः बटे जीरो दशमलव जीरो जीरो चार। समझो बात को, देखो हम क्वेश्चन इसलिए बताते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए कि अच्छे ढंग से और आपको दिक्कत नहीं होगा, हम क्योंकि हर एक क्वेश्चन को मैं सॉल्व कर दूंगा इसी ढंग से। तो देखो ये अगर है ना, आप क्या करना, आप ये समझना, बहुत बच्चे क्या करते हैं दशमलव हटाते हैं, लेकिन जब क्वेश्चन देगा एग्जामिनेशन हॉल में तो आपका फिर नहीं बनने लगेगा जल्दीबाजी में, उस समय आपकी गलतियां हो जाएगी। तो हम यहाँ पे जो रूल है, जो नियम होता है, वो चीज़ सीख लेते हैं। यहाँ पे कि दशमलव यानी कि देखो हर में दशमलव कितने अंक के बाद है, एक दो तीन अंक के बाद है ना, तो हर में दशमलव तीन है और अंश में दशमलव कितना है, दो है। तो आप क्या करना, हमेशा हर माइनस अंश करना। क्या करना है, हर माइनस अंश, यानी कि नीचे वाले संख्या को ऊपर वाले संख्या से घटाना है। क्या घटाना है वो आपको समझना है। यहाँ पे देखिए अंकों को घटाना है, दशमलव के बाद कितने अंक है, एक दो तीन, तीन अंक है ना, तो तीन लिखना। और यहाँ कितने अंक है, दो अंक, तो माइनस दो लिखना। तीन में दो जाएगा तो क्या बचेगा, एक बचेगा ना। अगर एक बचे और वो हमारा पॉजिटिव में बचे तो जीरो लगाना, प्लस में बचे प्लस में जीरो लगाना है, ये सब समझ लो। और माइनस में यानी कि निगेटिव में अंक बाद दशमलव लगाना है, दशमलव। ये अंक बाद दशमलव का मतलब क्या होता है, देखो छोटी सी बातों को लिखा हूं समझ में आ जाएगा। अगर यहाँ पे देखो दशमलव है, दशमलव है, आप सीधे कटा देना, चार छः चार से इसको कटा लो, देखो ध्यान से, चार दूना आठ, कितने बार खाया, एक बार में खाया। उसके बाद चार दूना आठ दो बार में, ठीक है, एक बचा चार कहाँ चार आठ चार तिया बारह, ठीक है, एक बचा चार चौक सोलह। अब ध्यान से समझो, एक जो बता बचा था मेरा पॉजिटिव में बचा था, इसलिए यहाँ पे जीरो लगा देंगे, जीरो, तेईस सौ चालीस आंसर होगा। नहीं समझे आप, अगर ये नहीं समझे तो आप खुद समझेंगे। हम थोड़ा सा आपको क्या बताते हैं, एक कॉन्सेप्ट अपना बताते हैं, अपना उदाहरण देते हैं, ठीक। देखिए अगर बात करें हम जीरो दशमलव दो चार की, चौबीस की, और अगर हम भाग दें जीरो दशमलव छः से, ठीक है, तो आप क्या करना, आप ये समझना जीरो दशमलव छः से नहीं, अगर हम यहाँ पे दे दें, अंश को बड़ा रखते हैं अभी, ठीक है, अगर हम अंश को बड़ा रखेंगे तो क्या करेंगे, जीरो दशमलव जीरो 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 छः दे देते हैं, ऐसा दे देते हैं। अंश को पहले बड़ा वाला सीखते हैं। अगर यहाँ पे ऐसे दे तो आप तुरंत भाग दे देना। देखो क्या करना, छः चौक चौबीस, तो चार लिखना। अब रही बात दशमलव बैठाने की बात, तो यहाँ पे गिन लेना, एक दो तीन चार, चार अंक है और यहाँ पे दो अंक है, चार माइनस दो करना, क्या आया, दो आया ना, दो हमारा पॉजिटिव आया ना, पॉजिटिव आया तो दो जीरो लगा देना, पॉजिटिव आएगा तो दो जीरो लगा देना। और समझाता हूँ, अगर मान लिया जीरो दशमलव तीन पाँच दे दे, ठीक है, और जीरो दशमलव zero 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 सात दे दे और इक्वल टू आठ, ठीक है, तो बहुत देखो ये नहीं सीखोगे तो आगे तकलीफ होगी। मैं मानता हूँ आप सोच रहे होंगे सर दशमलव पहले यहाँ बराबर अंक करेंगे और देंगे, वो रूल भूल जाओ आप, ठीक है, वो बाद में बता दूंगा। लेकिन देखो यहाँ पे क्या करना, आप सीधे से भाग लगा देना, सात पचे पैंतीस, पाँच लिख देना। अब देखो यहाँ पे कितने अंक है टोटल मेरा, ठीक है, यहाँ पे देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसको भी गिनना है, ठीक है, सात, और यहाँ पे कितने हैं, दो है, यानी कि सात माइनस दो करना, यानी कि इस सात में, यानी कि दशमलव के बाद सात गो अंक है और यहाँ दशमलव के बाद दो अंक है, तो सात में दो घटाना, क्या आया, क्या आया, पाँच, पाँच अंक तक, यानी कि पाँच जीरो लगा देना, एक दो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। अब देखो अगर इसी को कोई ऐसे बनाता, देखो तो पहले दशमलव बराबर करने के लिए क्या करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात अंक है ना, तो सात को जीरो लगा देंगे, यानी कि सात अंक इधर पूरा लेंगे, दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है। अब इसको घटा लो, सात पचे पैंतीस और दो दो चार एक पाँच जीरो लग रहा है ना, ठीक है, तो ऐसे भी समझ सकते हो, नहीं समझे। और एक लास्ट देख लो, अगर मान लिया जाए जीरो दशमलव जीरो जीरो एक छः दे दे, ठीक है, और बटा दे दे जीरो दशमलव जीरो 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 जीरो, बहुत सारा जीरो दे दे, ठीक है, और दे दे यहाँ पे आठ, ठीक। अब क्या करोगे आप, दशमलव बराबर करोगे नहीं, आप सीधे कटा लो, आठ दूना सोलह, ये तो कट जाएगा ना, आठ दूना सोलह। अब यहाँ पे दो आया, अब दशमलव यहाँ पे देखो हर का मान कितना आया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस अंक तक है ना, हर में कितना अंक है, दस अंक है, और अंश में चार अंक है, दस में चार जगह क्या बचेगा, छः, और छः मेरा पॉजिटिव में बचे ना, प्लस में बचे तो छः जीरो लगा दो, एक दो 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 चार पाँच छः, ये मेरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको विश्वास नहीं हो, अगर आप संतुष्ट ना है तो इस पे जीरो लगा लेना जितना अंक इधर है, और इसको दशमलव दशमलव हटा लेना और कटाना, देखना छः ही जीरो आएगा, ठीक है। तो ये रूल होता है। अब देखो अगर इसका उल्टा, थोड़ा सा मैं ही अपना कॉन्सेप्ट देता हूँ, फिर एग्जाम्पल पे आते हैं। अगर इसका उल्टा दे, यानी कि अंश और हर में क्या दे अंतर, देखो ध्यान से। अगर मान लिया यहाँ जीरो दशमलव दो, जीरो दशमलव जीरो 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 और चार दे दे, और यहाँ पे दे दे जीरो दशमलव जीरो दो दे दे, ठीक है, उल्टा, यानी कि यहाँ पे क्या हुआ, हर का मान छोटा है, अंश में बड़ा है, बड़ा मान नहीं, मान नहीं बोल रहे, दशमलव के बाद संख्या है, दो अंक है और यहाँ चार अंक है, तो आप क्या करना, ये दो माइनस चार करना, ठीक है, तो क्या हो जाएगा बराबर माइनस दो, माइनस दो ना माइनस दो अंक, यानी कि दो अंकों बाद दशमलव देना, इसको कटा लो, दो दूना चार, दो आया ना, दो अंक के बाद दशमलव देना क्योंकि माइनस में आया है, एक अंक हो गया और जीरो लगा दो दशमलव, ये आंसर हो जाएगा, ठीक। फिर से समझिए, जीरो दशमलव जीरो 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 पाँच छः लिखा हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ, ठीक। अब देखो हमको ये जल्दीबाजी में भाग लगाना है तो क्या करेंगे, इसको आठ से छप्पन को भाग लगा देंगे, आठ सत्ते छप्पन तो सात तो हो जाएगा, लेकिन अब दशमलव तो लगेगा, कैसे लगेगा, तो यहाँ पे देखो तीन अंक है और यहाँ पे कितने अंक के बाद दशमलव है, एक दो तीन चार पाँच, तो तीन माइनस पाँच करना, हमेशा हर में अंश को घटाना, तीन में पाँच जाएगा तो क्या बचेगा, माइनस दो, यानी कि दो अंक के बाद दशमलव लगेगा, एक अंक लगा दिए हैं और एक अंक लगा देंगे और दशमलव लगेंगे जीरो दशमलव जीरो सात। क्यों, देखो ध्यान से, तीन अंक और अगर हम इसको इधर भी बराबर करते हैं तो एक दो तीन अंक है और यहाँ पे पाँच अंक है तो जोड़ी लगा, दो जीरो लगा दिए। अब देखो ध्यान से दशमलव दशमलव हट जाएगा। अब देखो आठ सत्ते छप्पन, समझना बात को, और चूंकि यहाँ पे दो जीरो लगाए थे तो दो अंक के बाद दशमलव हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो यानी कि जीरो दशमलव जीरो सात जीरो, ये जीरो दशमलव जीरो सात। समझ में आ रहा है? एक कॉन्सेप्ट और क्लियर करते हैं इससे, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछ देता है एग्जाम में और एग्जाम में नहीं बनता आप लोगों से। फिर से समझिए, अगर कहीं पे जीरो दशमलव जीरो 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 ट्वेंटी वन दे दिया, ठीक है, और यहाँ पे दे दे जीरो दशमलव तीन, ठीक, इसको भाग देना है जल्दीबाजी में, तो आप क्या करना, सबसे पहले तीन सत्ते इक्कीस तो सात होगा मेरा, ये तो मान गया। अब दशमलव गिनना है तो हर में कितना अंश, कितना अंक के बाद दशमलव है, एक अंकों के बाद, और अंश में कितना अंक के बाद है, एक दो तीन चार पाँच, तो पहले हर वाले लिख लेना एक, और इधर लिख देना माइनस पाँच, ये वाला अंश वाला मान हो रहा है, ठीक है, और ये वाला मेरा हर वाला मान हो रहा है। और क्या करेंगे, हम इसको घटा लेंगे, एक माइनस पाँच करेंगे तो क्या बचेगा मेरा, माइनस चार, यानी कि चार अंकों के बाद दशमलव देना है, यानी कि एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, और यहाँ दशमलव देंगे, ये मेरा आंसर होगा, ठीक है। और बहुत बच्चे इसको बराबर करके भी बनाते हैं, अगर मान लीजिए जीरो दशमलव जीरो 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 इक्कीस है और जीरो दशमलव तीन है तो बराबर भी कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच अंक है ना, तो इधर भी पाँच कर दो, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, पाँच अंक, और दशमलव हटा दो, ठीक है। अब कटा लो, तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है, इधर जीरो का मतलब कुछ नहीं होता, तो सात बटा इधर कितना अंक, एक दो तीन चार, चार अंकों के बाद एक टू जीरो, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, यहाँ दशमलव, ठीक है, ये आंसर हो जाएगा। देख लो दोनों एक ही बराबर है, है ना। तो ये चीज होता है। अब क्वेश्चन हम दिए हैं, मान लीजिए इस एग्जांपल को बात करें, ये किताब का एग्जांपल है, कैसे बनाएंगे इसको, देखिए इस एग्जांपल की बात करें तो ये भी बहुत आसानी से आप बना सकते हो, लेकिन हाँ डर लगेगा इस तरह के क्वेश्चन में आपको बिल्कुल डर लगेगा, डरना नहीं है, एक कॉन्सेप्ट तैयार कर रहे हैं आपका और वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ध्यान दीजिए। तीन दशमलव चार तीन है ना, हम दशमलव को लिख देते हैं, एक बार यहाँ लिख देते ताकि हमको समझाने में अच्छा लगे। और गुना दिया हुआ आपका जीरो दशमलव दो सौ सोलह, ठीक, और फिर गुना दिया आपका पच्चीस दशमलव छः, और बटे में दिया हुआ है जीरो दशमलव जीरो सात जीरो आठ एक दशमलव दो, जीरो दशमलव जीरो सात, जीरो दशमलव जीरो आठ एक दशमलव दो, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आपको क्या करना है, ये दशमलव जब दिया रहे ना, इस दशमलव को बिल्कुल अभी भूल जाना है, ठीक है। अभी आप समझो कि तीन सौ तैतालीस समझना और दो सौ सोलह समझना और दो सौ छप्पन समझना, और यहाँ पे समझना सात गुना, ये आठ गुना, ये बारह समझना, ठीक। अब इसको भाग लगा लो, देखो ध्यान से, ये सात से कटेगा, सात का क्यों तीन सौ तैतालीस होता है, तीन सौ तैतालीस लिखा है तो सात गुना सात गुना सात थ्री टाइम होगा, तो सात यहाँ लिखा है उनचास बार में कटेगा, क्योंकि सत सत्ते उनचास, उनचास सत्ते तीन सौ तैतालीस, ये याद रखना। अब देखो छप्पन है लास्ट में और सोलह भी, ये आठ से भी कट रहा है, ये भी आठ से, लेकिन ये बारह से कौन कटेगा, बारह से ये कटाओ तो बारह एक का बारह, बारह दोनों चौबीस, तो एक बार में अगर बारह जाएगा तो ग्यारह में दो नौ छियानवे, बारह अट्ठे छियानवे, ये एटीन टाइम कट गया, और ये कट जाएगा आठ का सोलह, आठ तिया चौबीस, एक बचा आठ दूना सोलह, ये हमारा हो गया, ठीक है। अब इसको गुना कर लो आप, जितना फास्ट गुना कर सकते हो। देखो हम गुना करते हैं, अठारह आठ चौदह अठारह नवा बहुत अट्ठासी के दो हासिल सोलह, अठारह चौक कितना होता है बहत्तर और सोलह को जोड़ दो, छः दो आठ, सात एक आठ, यानी कि हो गया इतना, ठीक, आठ सौ बिरासी। क्या किए, अठारह का टेबल जान रहे थे हम, अठारह नामा बहुत अट्ठासी की दो हासिल, यानी कि अठारह गुना नौ करेंगे तो कितना होगा, नौ अट्ठे बहत्तर की दो सात, नौ एक नौ सात सोलह, एक सौ बासठ हुआ, एक सौ बासठ का दो लिखे और सोलह हासिल रखे, अठारह चौके कितना होता है बहत्तर, बहत्तर और सोलह को जोड़े देंगे तो कितना होगा अठासी, इतना लिख दिए। अब यहाँ पे गुना बत्तीस करना, हम बत्तीस को लिख सकते हैं तीस प्लस दो, ठीक, और हम इसको गुना कर लेते हैं पहले इसके साथ, यानी कि जीरो तीन दूना छः, आठ तेरह चौबीस की चार दो, आठ तेरह चौबीस एक पच्चीस छब्बीस, इतना हो जाएगा। प्लस करेंगे दो से इसको गुना करेंगे, प्लस इधर नहीं लिखेंगे नीचे लिखेंगे ताकि जल्दी हो जाए, दो दूना चार, आठ दूना सोलह की छः हासिल एक, आठ दूना सोलह और एक सत्रह, ठीक है, इसको जोड़ो चार छः छः बारह की दो हासिल एक, सात चार ग्यारह एक बारह की दो हासिल एक, छः सात एक आठ और दो, अट्ठाईस दो सौ चौबीस आ गया। अगर ये आ गया, अब इतना करने के बाद आप दशमलव के बारे में सोचना, आप दशमलव कैसे लगाएंगे, तो देखिए नीचे गिनना, दो अंक, दो चार अंक और एक पा, पांच अंक, तो यहाँ पे दशमलव कितने अंक के बाद है, पांच अंक के बाद, और ऊपर गिनना तीन दो पाँच और छः, ऊपर छः अंकों के बाद है। अब देखो ध्यान से, फाइव माइनस अगर सिक्स करेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन, और अगर माइनस में आ जाए तो एक अंक के बाद दशमलव दे देंगे, क्योंकि माइनस में, अगर प्लस में आता तो जीरो बैठाते हैं, प्लस में आएगा तो जीरो बैठाना है, और अगर माइनस में आए तो उतने अंकों के बाद दशमलव देना है, ठीक है, ये रूल होता है इसका। तो आसानी से तो बनता है इस तरह के सवाल को। अब बहुत स्टूडेंट क्या करता है, दशमलव को ही वो क्या करता है, बराबर कर लेता है और तब कटाता है, तो काफ़ी समय लग जाएगा आपका। रूल समझना है, क्या करना है, अगर आपको हर में अंश को हमेशा याद रखना है, दशमलव की संख्या को गिन के हर में अंश को घटाना, यानी कि डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में घटाना है, और अगर घटाने के बाद अगर माइनस में आए तो उतने अंकों के बाद दशमलव देना है। अगर मान लीजिए माइनस चार आ जाए तो चार अंकों के बाद दशमलव देना है, अगर प्लस चार आ जाए तो चार को जीरो डालना है उसके बाद अंकों में, ठीक है। तो यही तो है इसका कॉन्सेप्ट। चलिए अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन कैसे आता है वो दिखाता हूँ। देखिए अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और ये क्वेश्चन आप चुटकी में बनाएंगे जब हम बताएंगे अभी, ठीक है। तो कैसे वो देखिए, आपको क्या बोला है, यदि एक बटा छत्तीस दशमलव एक आठ, समझना, अगर हम एक बटा छत्तीस दशमलव एक आठ की बात करें और दिया हुआ मान कितना हमको जीरो दशमलव जीरो दो सात छः, यही मान दिया है। और फिर आपको बोल रहा है कि एक बटा जीरो दशमलव जीरो जीरो जीरो, ठीक है, three six one eight equal to what, ये क्वेश्चन दिया है। तो ध्यान से देखो यहाँ पे थर्टी सिक्स और एटीन है, यहाँ भी थर्टी सिक्स एटीन और एक से भाग देना, लेकिन यहाँ पे किसका खेल है तो दशमलव का खेल है, ठीक है, दशमलव का खेल है और आंसर भी इसी टाइप का कुछ आएगा, ठीक। जब इस तरह की बात रहे तो आप क्या करना, आप यहाँ पे समझना कि मेरा टोटल कितना अंकों के बाद दशमलव है, जो पिछला भी बताया मैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे सात अंक है, ठीक, और यहाँ पे दो अंक है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, ध्यान से समझिए क्या बोल रहे हैं। तो यहाँ पे सात है, यहाँ पे दो है, और यहाँ पे देख रहे हैं कि एक है और यहाँ पर भी एक है, लेकिन कभी कभी ऊपर दशमलव दे देगा। अगर नीचे अगर इसकी बात करें तो दो माइनस अगर हम एक करें, सॉरी जीरो करें, क्योंकि यहाँ तो दशमलव तो है ही नहीं, तो दो ही होगा ना। और यहाँ पे सात अगर माइनस जीरो करें, यहाँ पे अंक है ही नहीं, दशमलव है ही नहीं कहीं पे, तो सात होगा ना। अब क्या करना है, इस सात में इस दो को घटा लेना, ठीक। आप इस तरह भी सोच सकते हो, सात में दो जाएगा तो पाँच, यानी कि पाँच मेरा देखो ध्यान से नीचे वाला जिसका मान निकालना है उसका मान में जिसका मान दिया है वो घटाना है, तो क्या होगा, पाँच होगा ना, यानी कि पाँच अंकों के बाद दशमलव देना है। कैसे, अब देखिए, यानी कि पाँच प्लस में आया ना, दशमलव नहीं देना, प्लस में आया ना, पाँच तो जीरो लगाना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यही मान लिखेंगे जीरो दशमलव जीरो दो सात छः और गुना कर देंगे पांच अंकों में जीरो लगा देंगे, ठीक, ये पांच हो गया। अब देखो दशमलव हटा लो और चार जीरो लिख दो और ये चारों कटा लो, कितना हो जाएगा, सत्ताईस सौ साठ मेरा आंसर हो जाएगा। एक तो ये तरीका हो गया। एक तरीका और बताता हूँ, ध्यान से देखो। बहुत स्टूडेंट क्या करता है, जब जान जाता है कि चार पांच अंक इधर है और चार अंक इधर है, तो दशमलव ये जीरो जब इसके साथ आएगा तो दशमलव आगे की ओर बढ़ेगा, ठीक है, और चार अंकों तक तो पहले आगे यहाँ आ जाएगा, ठीक है, और उसके बाद क्या होगा, एक जीरो बैठ जाएगा। अगर ये समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, समझिएगा, अगर नहीं आ रहा है तो आप दशमलव हटा के इस तरह कर दीजिएगा, ठीक है। यानी कि चार अंक यहाँ पे है तो चार तो जीरो कट ही जाएगा ना, ऐसा समझ लेना, एक जीरो बैठा देना। फिर से समझिए, एक बार फिर से मैं बता रहा हूँ, ध्यान देना क्या करते हैं।
ऐसे क्वेश्चन बनाने के लिए आप क्या करना, जब भी यहाँ पे एक, एक बटा छत्तीस दशमलव अठारह दिया और यहाँ पे दिया है और ये मान दिया है, वही चीज़ है, आप क्या करना समझ जाना कि हमारा जो मान आएगा यही आएगा, यानी कि जीरो दशमलव जीरो दो सात छः ये तो आएगा, लेकिन चूंकि यहाँ पे दशमलव दो अंक है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा अंक है, तो कितना अंक है टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात अंक यहाँ है और यहाँ दो अंक है, ठीक है, सात में दो घटा लेना कितना होगा पाँच। लेकिन हाँ कैसे घटा रहे हैं तो समझिए, ये जो दो आया यहाँ पे तो दशमलव नहीं था ना, हर में अंश घटाते थे तो दो माइनस जीरो करते थे तो दो आता था, और यहाँ अंश में नहीं है कुछ तो माइनस जीरो, यानी कि एक भी अंक के बाद दशमलव नहीं है, तो सात माइनस जीरो बराबर सात। अब इसे सात में इस दो को घटा लेना, सात माइनस दो करना क्या आएगा पाँच, और पाँच पॉजिटिव अगर आए तो पाँच जीरो लगा देना इसके साथ। पाँच जीरो लगाने का मतलब क्या हुआ, यानी कि गुना लिख के, क्योंकि दशमलव में ऑलरेडी लिख चुके हैं, एक पे पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच। और ध्यान से समझो, अगर ये द, ये दशमलव है तो ये हटेगा तो चार जीरो यहाँ से कट जाएगा, ठीक है, ये भी याद रखना, और एक जीरो इसके साथ बैठ जाएगा, यानी कि सत्ताईस सौ साठ मेरा आंसर होगा, ठीक। तो ये तरीका होता है इसको बनाने के इस एग्जाम्पल का। चलिए एक एग्जाम्पल और इस तरह से देख लेते हैं। देखिए इस एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या कहता है कि एक बट्टा दिया है छत्तीस पॉइंट एक आठ, ठीक है, और बराबर दिया है मान जीरो दशमलव जीरो दो सात छः, यही मान दिया है। अब कहता है कि तो एक बटा छत्तीस सौ अठारह का मान क्या होगा, ठीक। अगर इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो आपका मान तो यही आएगा, लेकिन देखो समझो बात को, यहाँ पे कितने अंकों के बाद दशमलव है, दो अंक के बाद दशमलव है, तो दो अंक के बाद है और ऊपर एक भी अंक नहीं है, तो दो माइनस जीरो तो बराबर दो हो गया, ये तो दो हो गया इसके लिए। और यहाँ पे समझो यहाँ कितने अंकों के बाद जी दशमलव है, यहाँ दशमलव नहीं है, नहीं है तो यानी कि जीरो अंकों के बाद दशमलव है, और ऊपर भी तो जीरो अंकों के बाद दशमलव, जीरो माइनस जीरो तो जीरो ही होता है। अब तो जीरो और ऊपर वाले के दो, यानी कि हम बात को समझिए, यानी कि ये तो जीरो अंक है, यानी कि इस जीरो का और इस दो के साथ माइनस होगा, यानी कि जीरो माइनस दो बराबर क्या होगा, माइनस दो। माइनस दो का मतलब क्या होता है, दो अंकों के बाद दशमलव, यानी कि दो जीरो लगाना पड़ेगा हमको, ठीक है, दो जीरो लगाना पड़ेगा। अब ऑलरेडी देखिए ध्यान से देखो, दशमलव यहाँ है तो दो जीरो, दो अंक और बढ़ाना पड़ेगा इसमें हमको, यानी कि जीरो दशमलव जीरो जीरो जीरो, देखो ये दो एक्स्ट्रा लगाइए और दो सात छः ये लिख दिए, तो यही कि ये मेरा आंसर होना चाहिए, जीरो दशमलव जीरो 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 दो सात छः मेरा आंसर होगा। फिर से समझिए हम क्या करेंगे, बात को समझिए, एकदम आहिस्ता आहिस्ता बताता हूँ, हो सकता है थोड़ा स्पीड अगर है तो कमेंट करेंगे ताकि हम अपने में जो भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है उसको सुधार कर सके, अगर नहीं समझ रहे हैं तो। यहाँ पे देखो दो लिखा हुआ है ना, दो अंकों के बाद दशमलव है तो यहाँ का दो लिख दिए, और यहाँ पर जीरो अंकों के बाद दशमलव है जीरो लिख दिए। जीरो माइनस दो करेंगे तो जीरो माइनस दो क्या होगा, माइनस दो। माइनस दो का मतलब होता है दो अंक और दशमलव बढ़ाना पड़ेगा इसमें हमको। जैसे जीरो दो सात छः है और माइनस में आ रहा है, इसका मतलब और बढ़ेगा दशमलव यहाँ पे, तो यानी कि ये दशमलव जो आएगा ना ये माइनस दो के कारण यहाँ पे एक जीरो लगा लो और जीरो लगा लो और दशमलव लगा लो, ये होता है। ठीक, फिर से समझिए, अगर कोई बोल दे जीरो दशमलव मान लीजिए चौंसठ दे दे और यहाँ पे दे दे जीरो दशमलव आपको जीरो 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 आठ दे दे, ठीक है। अब ध्यान से देखो, चार में दो जाएगा, चार में दो जाएगा तो क्या बचेगा दो, यानी कि दो यानी कि अट्ठी अट्ठी चौंसठ, दो आ रहा है पॉजिटिव में तो दो जीरो लगाते थे, लेकिन अगर यही क्वेश्चन बोले जीरो दशमलव जीरो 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 चौंसठ दे दे आपको और यहाँ पे दे दे जीरो दशमलव आठ खाली दे दे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे एक होगा और यहाँ पे कितना होगा, एक दो तीन चार पाँच छः, एक माइनस छः क्या होगा माइनस पाँच, अट्ठी अट्ठी चौंसठ, ये आठ हुआ ना, आठ हुआ तो पाँच अंक के बाद दशमलव, माइनस पाँच है तो पाँच तो अंक करना होगा, इसका मतलब एक जीरो एक दो तीन चार, ठीक है, दो दो चार, यहाँ दशमलव हो जाएगा। मतलब क्या हुआ, अगर आप इसी को इस तरह समझते हो, ध्यान से देखना, जीरो दशमलव जीरो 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 चौंसठ दिया। अब क्या करना, इसको पाँच अंक है ना तो यहाँ पे भी पाँच कर लेना, जीरो दशमलव आठ कर देना और चार तो जीरो एक दो तीन चार, ठीक है, दो दो चार एक पाँच हो गया ना। ध्यान से देखो, दो दो चार दो छः, दो दो चार पाँच एक छः, हम बराबर कर लिए, दो दो चार दो छः, और इसको भी बराबर कर लिए, दशमलव उड़ा दिए, ठीक, अट्ठी अट्ठी चौंसठ कर दिए। अब क्या किए, अब देखो एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंक के बाद दशमलव देना होगा, तो आठ तो लिखा होगा, एक दो तीन चार दशमलव, यानी कि जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ। समझ में आ रहा है? थोड़ा फास्ट बता रहा हूँ क्योंकि सब हो सकता है आप समझ गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब देखते हैं अगला क्या कहता है। देखिए इसके बाद हम लोग अब जानेंगे Recurring Decimal Fraction। देखिए रिकरिंग क्या होता है, अगर हम इसको बोलता है आवर्त दशमलव भिन्न। अगर आवर्त दशमलव भिन्न की बात करें, ठीक है, Recurring Fraction। अब देखो decimal fraction, अगर Recurring Decimal Fraction की बात करें तो ये क्या होता है, जैसे कि जीरो दशमलव तीन लिखा रहे, ठीक है, और अगर इस पे एक डैश दे दे, इसको बार बोला जाता है, ठीक है, तो इसका मतलब होता है तीन बटा नौ। और ये जीरो दशमलव तीन पे अगर बार लगाया है, यानी कि दशमलव यानी कि एक पूर्ण संख्या में नहीं है, और इस पे लगाया मात्र, इसका मतलब क्या हुआ तीन बटा नौ जो हुआ ना, तीन तिया नौ एक बटा तीन, अगर इसको भाग देंगे तो ये तीन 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 जाते रहेगा। और ये हमारा जो मान है शुद्ध आवर्त दशमलव है, इसको क्या बोलेंगे, यानी कि आवर्त दशमलव तो बोलेंगे, यानी कि शुद्ध आवर्त दशमलव भिन्न बोलेंगे, ठीक। और अगर मान लीजिए जीरो दशमलव तीन दो रहे और इस पे पूरे पे डैश दे दे तो इसका मतलब होगा बत्तीस बटा निन्यानवे, ठीक है, यानी कि इसके बदले नौ लिखना होता है, ठीक है। और एक बात समझ लो, कि अगर मान लिया जाए जीरो दशमलव तीन दे दे और यहाँ पे एक बिंदु लगा दे, यानी कि पॉइंट दे दे, तो इसका मतलब भी आप तीन बटा नौ ही लिखेंगे, क्योंकि इसका मतलब भी नौ ही होता है और इसका मतलब भी रिकरिंग ही होता है, आवर्त ही होता है। और एक बात, अगर मान लिया जीरो दशमलव दे दे, ठीक है, दो दे दे, पाँच दे दे और सात दे दे और इस पे लगा दे, तो ये जो है ना हमारा, ये मेरा अशुद्ध है, यानी कि अशुद्ध आवर्त दशमलव भिन्न, ठीक है, यानी कि ये वाला चीज हो गया। इसको आप कैसे करोगे, तो दो सौ संतावन पहले लिख लेना जो संख्या दिया हुआ है और माइनस कर देना यही दो को, ठीक है, क्योंकि इस पे समझने के लिए तर, तरीका बताते हैं। देखो ये हमारा जो है ना डैश, इस पे समझो एक प्रेशर बना के रखा है, भार बना के रखा है, तो पहले तो दो सौ संतावन लिखना और ये माइनस वाला चिन्ह, यही वाला चिन्ह को समझना यहाँ लिख रहे हैं और इस पे नहीं दिया है तो वो माइनस कर रहे हैं, और जितना पे दे उसके लिए दो को नाइन लिखना और जितना पे नहीं दे एक जीरो लिख देना। ये हमारा आंसर हो जाएगा दो सौ पचपन बटा नौ सौ नब्बे। कटाना हो तो कटाना, नहीं तो यही आंसर होगा। तो ये आवर्त दशमलव भिन्न हम पढ़ा चुके हैं पहले, इसलिए इसको शॉर्टकट कर दिए, और डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे देंगे और ऊपर आई बटन होता है वहाँ भी कुछ दे देंगे, तो वहाँ से और नीचे यानी कि डिस्क्रिप्शन से देख लेना। तो चलो वीडियो काफ़ी लंबा हो गया, आज इतना ही रखते हैं। बेसिक में डेसिमल का जितना बेसिक था, एग्जाम्पल था, सब खत्म कर दिए। कल की क्लासेस में जो बताऊंगा यानी कि नेक्स्ट पार्ट में जो होगा आपका एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे और एक एक क्वेश्चन को बता देंगे। तो आज इतना ही रखते हैं, कल फिर मिलते हैं, धन्यवाद।